Hey welcome back friends, आप देख रहे हैं हमारा युटुब चैनल UTT Network। तो आज हम बात करने वाले हैं BA second year education paper second के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे हम स्टेप बाय स्टेप लेके चलेंगे लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। तो यहाँ पे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के आंसर फर्स्ट के बारे में। तो चलिए बिल्कुल समय को देना करते हुए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो यहाँ पे हमारा यूनिट, यूनिट फर्स्ट है। अगर हम बात करें यहाँ पे शिक्षा में विचार व अभ्यास, ये सेकंड पेपर का यहाँ पे नाम है इसका, thoughts and practices in education. अब हम यहाँ पे देखते हैं लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। यहाँ पे फर्स्ट है यहाँ पे हमारा शिक्षा क्या है। शिक्षा के विभिन्न अर्थों यानी कि संकुचित, व्यापक व वास्तविक को स्पष्ट कीजिए, अथवा शिक्षा शब्द से आप क्या समझते हैं, इसके सामान्य अर्थ, व्यापक व संकुचित अर्थ व विश्लेषणात्मक अर्थ को स्पष्ट कीजिए। तो शिक्षा का अर्थ, मीनिंग ऑफ एजुकेशन। अति प्राचीन काल से शिक्षा शब्द का विभिन्न अर्थों में प्रयोग होता रहा है। ऐतिहासिक रूप से इस विश्व में जब से मनुष्य का पदार्पण हुआ है तभी से शिक्षा शब्द का प्रयोग हुआ है। इतना आवश्यक है कि शब्दों के प्रयोग में समय के अनुसार परिवर्तन होता रहा है। एक सामान्य व्यक्ति से लेकर शिक्षाविदों तथा इसके अर्थ के बारे में मतभेद है। विभिन्न मतों के अनुसार इस शब्द का अर्थ निम्न रूप से माना गया है। ए पॉइंट है यहाँ पे शिक्षा का सामान्य अर्थ, जनरल मीनिंग ऑफ एजुकेशन। शिक्षा शब्द सामान्य अर्थ में निम्नलिखित तीन रूपों में माना गया है। नंबर एक, दार्श-, दार्शनिक दृष्टिकोण में शिक्षा का अर्थ, यानी कि meaning of education according to philosophical outlook. दर्शन के अनुसार विश्व का प्रत्येक प्राणी अपने आप में अलग होता है। विश्व के कोई से दो प्राणी एक समान नहीं होते हैं। दर्शन के अनुसार व्यक्ति की बाह्य योग्यता तथा तर्क शक्ति, जिसके अनुसार व्यक्ति अपनी विचारधारा में को दूसरों से स्वीकार करा लेता है, उसकी शिक्षा है। सेकंड पॉइंट है यहाँ पे मनोविज्ञान दृष्टिकोण से शिक्षा का अर्थ, यानी कि meaning of education according to psychological outlook. मनोविज्ञान प्रत्येक प्रकार के व्यवहार को सीखने का परिणाम मानता है। मनोविज्ञान के अनुसार सीखना ही शिक्षा है। थर्ड पॉइंट है जीव विज्ञान दृष्टिकोण, जीव वैज्ञानिक दृष्टिकोण से शिक्षा का अर्थ, meaning of education according to psychological outlook. जीव विज्ञान के अनुसार प्रत्येक जीव को अपना विकास करने की स्वतंत्रता है। विकास की प्रक्रिया में प्रत्येक जीवधारी को अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए निम्नलिखित तीन प्रकार की क्रियाएं करनी होती हैं। नंबर एक, वातावरण के साथ समायोजन, एडजस्टमेंट टू एनवायरनमेंट।
सेकंड है यहाँ पे जीवन के लिए संघर्ष, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। थर्ड है यहाँ पे सर्वोत्तम की विजय, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। उपयुक्त क्रियाओं के अनुसार प्रत्येक जीवधारी को वातावरण के साथ अनुकूलन स्थापित करना होता है। जीव विज्ञान के अनुसार व्यक्ति की अनुकूलन स्थापित करने की योग्यता ही शिक्षा है। बी पॉइंट है यहाँ पे शिक्षा का शाब्दिक अर्थ, एटिमोलॉजिकल मीनिंग ऑफ एजुकेशन। शिक्षा शब्द को विभिन्न भाषाओं, विभिन्न साहित्यों के आधार पर अलग-अलग रूपों में माना गया है। चूँकि शिक्षा शब्द विवादित है, इसलिए शब्द की व्याख्या विभिन्न भावनाओं के अनुरूप निम्नलिखित रूप से स्वीकार की गई है। एक नंबर वन पॉइंट है यहाँ पे हिंदी साहित्य के अनुसार शिक्षा का अर्थ। हिंदी शास्त्रों में हिंदी भाषा के अनुसार शिक्षा शब्द की व्युत्पत्ति विद्या शब्द से मानी जाती है। इसके अनुसार ऐसा ज्ञान जिसके द्वारा जीवन के अंतिम उद्देश्य की प्राप्ति हो सके शिक्षा कहलाता है। शास्त्रों में लिखा गया है सा विद्या या विमुक्तये। जी हाँ, अर्थात विद्या वह है जिससे मुक्ति मिले। सेकंड यहाँ पे है पॉइंट संस्कृत भाषा में शिक्षा का अर्थ। संस्कृत भाषा को सब भाषाओं की जननी माना जाता है। संस्कृत भाषा में शिक्षा शब्द की उत्पत्ति शिक्षा धातु में आ प्रत्यय लगाने से शिक्षा शब्द बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ सीखना या सिखाना है। इस प्रकार शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति विशेष अपने ज्ञानेंद्रियों एवं ज्ञानवाहक तंतुओं द्वारा किसी नवीन चीज़ को अपने ज्ञान कोश में पहुंचाता है। यह नवीन चीज़ बाद में व्यवहार का रूप धारण कर लेती है। थर्ड पॉइंट है अंग्रेजी भाषा में शिक्षा का अर्थ। हिंदी शब्द शिक्षा अंग्रेजी भाषा के शब्द एजुकेशन शब्द का हिंदी रूपांतर है। इस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के एजुकेटम से हुई है। यह शब्द लैटिन भाषा के निम्नलिखित दो शब्दों से मिलकर बना है, जिनके अर्थ क्रमशः इस प्रकार हैं। शिक्षा, इसके बाद में एजुकेटम, फिर एजुकेटम एजुकेशन। तो ई प्लस डिको यानी कि इंटरनल आंतरिक और डिको यानी कि ब्रिंग फोर्थ, ब्रिंग आउट, बाहर लाना। इस प्रकार शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा मानव मस्तिष्क की आधारभूत विशेषताएँ बाहर निकलती हैं। सी पॉइंट है यहाँ पे शिक्षा का संकुचित अर्थ, नैरोअर मीनिंग ऑफ एजुकेशन। संकुचित अर्थ में शिक्षा वह ज्ञान है जो किसी विद्यालय, महाविद्यालय अथवा विश्वविद्यालय के द्वारा प्राप्त किया जाता है। यह वास्तव में शिक्षा का औपचारिक स्वरूप है जिसकी एक निश्चित योजना तथा व्यवस्था होती है। ऐसी शिक्षा के उद्देश्य निश्चित होते हैं। विद्यालय विद्यालय इस शिक्षा का सशक्त साधन है। डी पॉइंट है यहाँ पे शिक्षा का व्यापक अर्थ, यानी कि विडर मीनिंग ऑफ एजुकेशन। व्यापक अर्थ में शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो जन्म से मृत्यु तक चलती रहती है, जिसके अनुसार मानव व्यवहार में परिवर्तन तथा परिवर्धन, सब्लिमेशन एंड रिडायरेक्शन होता है। व्यापक अर्थ में संपूर्ण ब्रह्मांड शिक्षा का क्षेत्र है और प्रत्येक व्यक्ति एवं जीवधारी एक दूसरे के लिए शिक्षक और शिक्षार्थी हैं। ई पॉइंट है यहाँ पे शिक्षा का विश्लेषणात्मक अर्थ, एनालिटिकल मीनिंग ऑफ एजुकेशन। क्योंकि शिक्षा एक विवादित प्रकरण है, अतः इसको विभिन्न दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक तथा शिक्षा शास्त्री अलग अलग रूपों में स्वीकार करते हैं, इसलिए इसके विश्लेषणात्मक स्वरूप को निम्नलिखित रूपों में माना गया है। नंबर वन पॉइंट है, शिक्षा का अर्थ केवल विद्यालयों, महाविद्यालयों अथवा विश्वविद्यालयों की दीवारों के अंतर्गत प्राप्त किया गया ज्ञान ही नहीं है। सेकंड पॉइंट है, शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है। Education is a bipolar process. महान दार्शनिक जॉन एडम ने शिक्षा के दो ध्रुव माने हैं, एक शिक्षक व दूसरा शिक्षार्थी। दोनों के बीच ज्ञान का आदान प्रदान होना ही शिक्षा है। थर्ड पॉइंट है यहाँ पे, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। Education is a tripolar process. John Dewey ने शिक्षा को त्रिमुखी प्रक्रिया माना है। उसके अनुसार शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच ज्ञान का आदान प्रदान होने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है, जिसके लिए औपचारिक शिक्षा के माध्यम पाठ्यक्रम है तथा अनौपचारिक शिक्षा में वातावरण माध्यम है। स्पष्टीकरण के रूप में पहले पाठ्यक्रम, फिर शिक्षक और शिक्षार्थी। फोर्थ पॉइंट है यहाँ पे, शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है। Education is a social process. बालक का समाजीकरण शिक्षा के द्वारा समाज में होता है, इसलिए जॉन ड्यूवी शिक्षा को सामाजिक प्रक्रिया के रूप में स्वीकार करते हैं। फिफ्थ पॉइंट है यहाँ पे, शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, यानी कि education is a dynamic process. शिक्षा को गतिशील रूप में स्वीकार किया जाता है क्योंकि इसके द्वारा व्यवहार में उत्तरोत्तर परिवर्तन होता रहता है। सिक्स पॉइंट है यहाँ पे, शिक्षा एक अनवरत प्रक्रिया है। Education is a continuous process. शिक्षा की प्रक्रिया में कभी विराम नहीं आता, यह जीवन पर्यंत चलती रहती है। सेवन पॉइंट है यहाँ पे, शिक्षा एक बहुमुखी प्रक्रिया है। Education is a multipolar process. आधुनिक युग में शिक्षा की अवधारणा को बहुत ही व्यापक रूप में स्वीकार किया गया है। इसके अनुसार शिक्षा को एक बहुमुखी प्रक्रिया माना गया है।
अब यहाँ पे एफ पॉइंट है शिक्षा का वास्तविक अर्थ, यानी कि रियल मीनिंग ऑफ एजुकेशन। यह आवश्यक नहीं है कि किसी शब्द का जो सामान्य अर्थ हो वही उसका वास्तविक अर्थ हो। यदि हम शिक्षा के उपयुक्त अर्थों को स्वीकार करें तो इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि अब तक इसको निम्नलिखित तीन रूपों में माना गया है। नंबर एक, ज्ञान के रूप में, पाठ्यक्रम के एक विषय के रूप में, नंबर तीन, प्रक्रिया के रूप में। यदि शिक्षा शब्द को एक प्रक्रिया के रूप में माना जाए तो उपयुक्त दोनों अर्थ स्वतः इसमें सम्मिलित हो जाते हैं। वास्तविक अर्थ में शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो जन्म से मृत्यु तक चलती रहती है, जिसके अनुसार मानव व्यवहार में परिवर्तन होता रहता है। इसी अर्थ में विभिन्न दार्शनिकों तथा शिक्षा शास्त्रियों ने शब्दों को परिभाषित किया है। अब यहाँ पे जानेंगे शिक्षा की परिभाषाएँ। तो महात्मा गांधी के शब्दों में शिक्षा से मेरा अभिप्राय उन समस्त गुणों का प्रदर्शन है जो बालक के शारीरिक, मस्तिष्क तथा आत्मा में विद्यमान होते हैं। फ्रॉबेल के अनुसार शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक की अंत शक्तियों को बाहर लाया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे पेस्टलॉजी के अनुसार शिक्षा मनुष्य की समस्त शक्तियों का स्वाभाविक, प्रगतिशील और सामंजस्यपूर्ण विकास है। अतः स्पष्ट है कि शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक का सर्वांगीण विकास किया जाता है। अरस्तु के अनुसार स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण ही शिक्षा है। स्वामी विवेकानंद के अनुसार मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। कांट के शब्दों में शिक्षा व्यक्ति की उस पूर्णता का विकास है जिसकी उसमें क्षमता है। उपरोक्त परिभाषाएँ पूर्ण नहीं कही जा सकती, कारण शिक्षा का क्षेत्र बहुत व्यापक है। जीवन दर्शन के प्रति प्रत्येक का दृष्टिकोण भी भिन्न भिन्न होता है, इसलिए प्रत्येक शिक्षाविद द्वारा शिक्षा की दी गई परिभाषाएँ भी भिन्न हैं। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की यहाँ पे क्लास। मिलेंगे नई वीडियो में। सभी दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।